हाँ तो दोस्तों, भारतीय वायुसेना यानी कि indian airforce की ओर से वैकेंसी का अपडेट आ चुका है। कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, कब तक डेट होगी, कितना फी लगेगा, सारा का सारा मैं इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा। दूसरा कोई और वीडियो और कोई नोटिफिकेशन नहीं देखना पड़ेगा, ठीक ना, ये मैं गारंटी वादा करता हूँ आपसे। आइए जानते हैं। देखिए, भारतीय वायुसेना यानी कि indian airforce की वैकेंसी है। ग्रुप एक्स और ग्रुप वाई दो ग्रुप होते हैं, ठीक ना। ट्वेल्थ के बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आइए जानते हैं डेट। तो देखिए, आपको फॉर्म भरने की डेट कब से है। आवेदन शुरू हो जाएगी आपकी 22 जनवरी 2021 से और लास्ट डेट रहेगा फॉर्म भरने का शाम के पाँच बजे, सात जो फरवरी है, ठीक ना, सात फरवरी 2021 शाम के पाँच बजे तक फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। 22 जनवरी से लेकर के सात फरवरी तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ये चीज़ अपने माइंड में सेट कर लीजिए, ठीक। परीक्षा कब होगी तो 28 से लेकर के 22 अप्रैल के बीच, सॉरी 18 से लेकर के 22 अप्रैल के बीच आपकी एग्जाम होगी। 18 से लेकर के 22 अप्रैल तक आपका एग्जाम होगा, किसी भी दिन हो सकता है, ठीक। एडमिट कार्ड बता दूं आपके एग्जाम से एक सप्ताह पहले आएगा, सात दिन पहले, उससे ज़्यादा जल्दी नहीं आएगा, ठीक ना। ये चीज़ हो गई। अब देखिए यहाँ पे फॉर्म कितना लगेगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, ठीक ना, जनरल हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, एसटी एससी हो, सबको दो सौ पचास रुपये, अढ़ाई सौ रुपये फॉर्म का लगेगा यहाँ पे, ठीक। चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, कोई यहाँ से कैटेगरी से संबंध नहीं है इनका, ठीक ना। सबको फी पेमेंट करना पड़ेगा तभी आपका एडमिट कार्ड आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, ठीक। अब देखिए आपकी लंबाई कितनी होनी चाहिए, सारा शंका दूर करूंगा, ये मैं वादा करता हूँ। आपकी लंबाई पाँच फीट होनी चाहिए, ठीक, ज़्यादा ही नहीं, सिर्फ पाँच फीट, ओनली पाँच फीट यार, पाँच फीट, एक सौ बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, सेंटीमीटर में बोले तो, ठीक ना। सीना कितना होना चाहिए, जितना भी आपका सीना हो, कोई ज़रूरी नहीं, कोई इक्यासी, अस्सी, सत्तर, जितना भी है आपका, सिर्फ आपको पाँच सेंटीमीटर फुलाना होगा, ठीक। वजन कितना होना चाहिए, तो वजन आपका पचपन किलो होना चाहिए, लेकिन पैंतालीस से अगर आप पचपन के बीच है तो आपका, सॉरी पचास से साठ के बीच में है तो आपको ले लिया जाएगा, यानी कि पाँच किलो कम भी रहेंगे तो भी ले लेंगे और पाँच किलो ज़्यादा रहेंगे फिर भी ये ले लेंगे, ठीक। लेकिन यहाँ पे पचपन किलो आपका वेट है तो ये काफ़ी अच्छा माना जाएगा, ठीक। लेकिन पचास से साठ के बीच आपका वजन चल जाएगा, ठीक। ये चीज़ हो गई। अब आइए जानते हैं आयु यानी कि उम्र सीमा। एयरफोर्स में सबसे ज़्यादा एयरफोर्स और नेवी की जब भी वैकेंसी आती है ना, उम्र सीमा बहुत कम होती है। सोलह से उन्नीस वर्ष के बच्चे ही यहाँ पे आपका जो एग्जाम दे पाते हैं। तो आइए जानते हैं। देखिए उम्र सीमा की बात कर लूँ, ग्रुप एक्स हो या वाई दोनों उम्मीदवारों के लिए, ठीक, समूह एक्स और वाई दोनों उम्मीदवारों के लिए आयु सीमा क्या होनी। देखिए अगर आपकी आयु सीमा सोलह तारीख तक चलेगी, ठीक ना, सोलह एक दो हज़ार एक तक अगर आप जन्म ले लिए हैं, ठीक, 16 जनवरी 2001 से लेकर के 29 दिसंबर 2004 के बीच अगर आपका जन्म है, 16 को ही जन्म है या फिर 29 को, तब आप अप्लाई कर सकेंगे, ठीक। इतने से इतने बीच के या फिर 16 को ही एकदम एट the rate जन्म है या फिर 29 दिसंबर को ही, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इनके इनके बीच के ही आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, ठीक। ये चीज़ जान लिए। आयु में कोई छूट मिलेगी क्या, क्वेश्चन होता है बहुत से लोगों को, तो मैं बता दूं आयु में कोई छूट नहीं मिलेगी दोस्त, ठीक। अभी हम सारा कुछ नोटिफिकेशन भी आपको दिखाएंगे। अब आए जानते हैं पात्रता यानी कि एलिजिबिलिटी क्या चाहिए, पढ़ाई कितनी चाहिए। तो ग्रुप एक्स के लिए अलग चाहिए और ग्रुप वाई के लिए अलग चाहिए। सबसे पहले हम ग्रुप एक्स की जानते हैं, ठीक। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन पूरा का पूरा परफेक्ट नॉलेज मिलेगा आपको। जो शंका उनका होगा ना, सारा डाउट क्लियर होगा यहाँ पे। Ten plus two group X के लिए जानते हैं, ठीक ना। पहले ग्रुप एक्स जानेंगे। एक्स का जो काम होता है वो भी बता दूं आपका, जो मशीनी काम दिया जाएगा, जो एयरफोर्स में होते हैं, अंदर का काम दिया जाएगा, ठीक। आप में कोई इसमें फील्ड वर्क नहीं करना होगा। और एक्स का सैलरी भी काफ़ी अच्छा होता है, ठीक ना, वाई के मुकाबले। ये चीज़ हो गई। और यहाँ पे क्वालिफिकेशन की क्या बात है, तो देखिए 12वीं पास आपकी होनी चाहिए। और 12वीं में क्या क्या आपका होना चाहिए, संकाय होना चाहिए, फैकल्टी आपकी साइंस, ठीक, ये चीज़ हो गई। और कौन कौन सब्जेक्ट होने चाहिए ये भी सुन लीजिए। आपका मैथ होना चाहिए यानी कि गणित, भौतिक होना चाहिए यानी कि फिजिक्स, ठीक, दो चीज़ होनी चाहिए। और आपकी अंग्रेजी होनी चाहिए, और उसमें अंग्रेजी में इंग्लिश में 50 मार्क्स आए हों, ठीक, इंग्लिश में कम से कम 50 मार्क्स लाए हों, और सभी जोड़ के 50 मार्क्स यानी कि 50% आपका तो ट्वेल्थ में होना ही चाहिए, ठीक ना। और साथ में आपका इंग्लिश में भी 50 होना चाहिए, कम से कम 50, 50 भी है तो भी चल जाएगा, ठीक, ये चीज़ हो गई। अब देखिए इसके अलावा अगर आप डिप्लोमा किए हैं, ठीक ना, मान लीजिए आप ट्वेल्थ नहीं किए हैं लेकिन आप डिप्लोमा किए हैं, 3 वर्ष का कोई भी कोर्स डिप्लोमा का, ठीक ना, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन डिप्लोमा में भी आपका इंग्लिश होना चाहिए, ठीक। जो चीज़ होगी ट्वेल्थ वाले भी कर सकते हैं, डिप्लोमा वाले भी कर सकते हैं। बहुत से लोगों को डाउट होता है कि डिप्लोमा वाले करें या ना करें, तो डिप्लोमा या पॉलिटेक्निक जो भी बोला जाते हैं, आप उससे किए हैं 3 वर्ष का कोई भी कोर्स और आपका एज यहाँ पे मिल जाता है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब आइए बात करते हैं ग्रुप वाई। तो ग्रुप वाई के लोकर ना, जो ग्रुप वाई पोस्ट है इसमें लोकर लोगों को काफ़ी डाउट होता है, मेरे दोस्तों को काफ़ी शंका होती है कि क्या आर्ट्स वाले और कॉमर्स वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, ग्रुप वाई में आर्ट्स और कॉमर्स, साइंस, आर्ट्स हो, कॉमर्स हो या फिर साइंस हो, सभी यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। केवल ट्वेल्थ पास होना चाहिए, ठीक ना, केवल ट्वेल्थ पास होना चाहिए। लेकिन ग्रुप एक्स के लिए केवल साइंस, मैं बताया ना, केवल साइंस, उसमें भी फिजिक्स और मैथ होना चाहिए, ठीक। अब आइए जानते हैं ग्रुप वाई। तो ग्रुप वाई में आप आर्ट्स हो, कॉमर्स हो या फिर साइंस हो, तीनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक, किसी भी फैकल्टी से हो, किसी भी संकाय से, बस आपका ट्वेल्थ होना चाहिए। यहाँ पे क्या लिखा है, इंटरमीडिएट, ठीक, परीक्षा, और आपका 50% अंक होने चाहिए ट्वेल्थ में। कितने होने चाहिए अंक, 50% अंक होने चाहिए, ठीक, ट्वेल्थ में जितने भी हैं आपके उतने में से 50% आने चाहिए। और तो और आपके अंग्रेजी के 50 होने चाहिए, कम से कम 50 होना चाहिए, 50 से अधिक है तो काम चलेगा, लेकिन कम से कम 50 होना चाहिए, ठीक। सारा डाउट क्लियर करूंगा दोस्त।
देखिए अधिक दो अंकों के साथ यहाँ पे लिखा है कि अधिक विवरण के लिए 50% अंकों के साथ दो साल का वोकेशनल कोर्स अधिसूचना देखें। इसको मैं बता देता हूँ क्या कर रहा है यहाँ पे। अगर आप दो साल का आईटीआई कोर्स किए हैं, ठीक ना, तब भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं ग्रुप वाई। आईटीआई से भी अप्लाई होता है एयरफोर्स, बहुत से लोगों को नहीं मालूम होता है, ठीक ना। मैं आपको आपकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाऊंगा तब आपको विश्वास होगा, ठीक ना। लोग सोचते हैं कि थोड़ा सा जान लेते हैं और बोलते हैं गली चौराहों पर कि मैं इतना जान लिया। अरे भाई पहले नोटिफिकेशन देखो, नोटिफिकेशन सारा कुछ होता है, ठीक ना। आइए मैं आपको लिंक दिखाता हूँ। देखिए अधिसूचना डाउनलोड करें, तो यहाँ से मैं अधिसूचना को डाउनलोड कर लेता हूँ। अधिसूचना का इंग्लिश होता है नोटिफिकेशन, ठीक ना। अब चलिए यहाँ पे मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाता हूँ ताकि कोई भी डाउट ना हो कि मैं झूठा दिखा रहा हूँ या फर्जी या फिर ओरिजिनल, ठीक ना। तो देख लिए इंडियन एयरफोर्स का ओरिजिनल ये पेज है, ठीक। अब आपको इसको स्टडी करके दिखा देता हूँ ताकि कोई डाउट ना हो, ठीक। सारा का सारा जो भी वीडियो मैं लाता हूँ ना एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर और उसको पूरा डिफाइन भी करता हूँ, ठीक ना, ऐसे ही नहीं बोलता मैं। तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्त, बड़ी मेहनत करता हूँ आपके लिए। देखिए भारतीय वायुसेना, ठीक, इंग्लिश में बोलते हैं इंडियन एयरफोर्स, ठीक। ये चीज़ होगी विश्व के सब चौथी सबसे बड़ी सेना है। तो आप जब भी इसमें फॉर्म अप्लाई करें तो अपने आप को थोड़ा बुलंद बना लीजिएगा कि क्योंकि आप विश्व के चौथे सबसे बड़े सेना में शामिल होने जा रहे हैं, ठीक ना, उसका एक हिस्सा बनने जा रहे हैं। देखिए Indian air force invite online application form for unmarried, केवल अविवाहित ही कर सकते हैं। अगर किसी लड़के का विवाह हो गया है अनमेरिड, उसमें भी क्या होना चाहिए, मेल। यहाँ पे महिलाएं, अगर कोई भी बहन देख रही है मेरे वीडियो को या फिर दीदी लोग, तो मैं बता दूं आपका भाई ही केवल अप्लाई कर सकता है या फिर आपका दोस्त जो भी है, केवल पुरुष ही होना चाहिए, उसको लड़का होना चाहिए, और वह भी अविवाहित, शादीशुदा किया है तो वो फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकता है, ठीक ना। दो चीज़ हो गई, इंडिया नेपाल, इंडिया का भी आदमी कर सकता है फॉर्म को अप्लाई और नेपाल का भी, दो चीज़ यहाँ पे दिया है, ठीक। सिटीजनशिप, आप भारत से जन्म लिए हों फिर भी आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आप नेपाल से, ठीक। नेपालीज देख रहे हैं, हाँ, तो बहुत से लोगों को मालूम नहीं होता कि नेपाल के भी लोग इंडिया में अप्लाई कर सकते हैं, तो नेपाल के लोग भी एयरफोर्स में अप्लाई कर सकते हैं। Candidate for selection test for, ठीक ना, इनटेक, देखिए यहाँ पे डेट दिया दिया है, इनटेक जनवरी 2022, आपका सिलेक्शन होगा जनवरी 2022 में। To join as a airman, किस में के रूप में होगा, airman के रूप में, ठीक ना। airman group एक्स ट्रेड, ठीक, और ग्रुप वाई ट्रेड, दो ट्रेड में है, ठीक। एक्स का टेक्निकल होता है और वाई का नॉन टेक्निकल होता है। तो मैं एक्स का काम तो बता दिया कि एक्स में आपको क्या क्या काम करने होंगे, कि आपको वो सारे काम करने होंगे जो कि अंदर के काम होंगे एक इंजीनियर की तरह, ठीक ना। लेकिन वाई में आपको फील्ड वर्क करना होगा एक कांस्टेबल की तरह, ठीक। ये भी चीज़ बता दिया आपको, रसोई रसोई का भी काम सौंपा जा सकता है, ठीक ना।
तो ये चीज़ होगी airman का है। अब देखिए यहाँ पे मैं बताता हूँ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट कब है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट सारा कुछ बता दिया है, जैसा कि मैं और एक बार बता दूँ, यहाँ पे 22 जनवरी से आप फॉर्म को भर सकते हैं। कितने जनवरी से? 22 जनवरी 2021 से लेकर के 7 फरवरी 2021 तक अप्लाई कर सकते हैं। 22 जनवरी 2021 से लेकर के 7 फरवरी 2021 तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक ना। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है स्पष्ट अक्षरों में एकदम क्लियर कट, ठीक, ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं online exam date. Online exam date ये भी आप देख लिए हैं, ठीक, 18 अप्रैल से लेकर के 22 अप्रैल 2021 तक। मैं सारा कुछ इसलिए दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको और कोई कन्फ्यूजन ना रह जाए, ठीक ना। इसलिए देखिए, अगर कोई बोलता है आपको कि indian air force में कि हम घूस दे के घुसा देंगे, ठीक ना, या फिर रिश्वत दे के या फिर किसी भी तरह से, तो मैं बता दूं वह सारा का सारा रॉन्ग है प्रोसेस। इन्होंने भी इनका जिक्र किया है। देखिए यहाँ पे मैं बता देता हूँ नीचे में, देखिए नीचे में इन्होंने स्पष्ट अक्षरों में बता दिया है डिस्क्लेमर में, ठीक ना। यहाँ पे देखिए फॉर कैरियर डिटेल, देखिए फॉर एनी क्वेश्चन आपको कुछ भी शिकायत होगा, और इन्होंने इसका जिक्र भी किया है। और अगर आपको indian air force से लेकर के कुछ भी शिकायत होगा तो इन नंबरों पर जो दिख रहे हैं यहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं, ठीक ना। इनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अच्छा रहेगा, ठीक। अब आइए हम बात करते हैं सारा कुछ डिटेल में, ठीक। तो आइए डिटेल में बात करते हैं। वीडियो थोड़ी लंबी होगी लेकिन आपको सारा का सारा नॉलेज मिलेगा। जितने भी दोस्त देख रहे होंगे या फिर जितने भी दोस्त ट्वेल्थ के होंगे उन तक ये वीडियो पहुंचा दीजिएगा, आपका बहुत भला होगा, ठीक ना। जलिए नहीं, जलनशील नहीं बनना है हम लोगों को। इम्पोर्टेंट नोटिस पहले हम पढ़ेंगे, ठीक। इम्पोर्टेंट नोटिस देखिए कैंडिडेट के लिए सारा का सारा तो मैं बता ही दिया हूँ, वैसे दौड़ वगैरह जल्दी से बता देता हूँ। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट डेट मैं बता दिया, ठीक। यहाँ पे आपको बता दिया कि क्या आपको क्वालिफिकेशन चाहिए। अगर आप ग्रुप एक्स के लिए भरना चाहते हैं तो साइंस में होना चाहिए, ठीक ना। और यहाँ पे आप ट्वेल्थ से आ, किसी भी कैंडिडेट से हैं, किसी भी फैकल्टी से, तो आप क्या होना चाहिए, आपको ग्रुप वाई में भरना चाहिए, ठीक। किसी भी किए हैं आर्ट्स कॉमर्स तो आप ग्रुप वाई में भरेंगे, और साइंस से किए हैं तो आप सिर्फ एक्स में भरेंगे। लेकिन साइंस वाले वाई में भी भर सकते हैं और एक्स में भी भर सकते हैं, दोनों में भर सकते हैं, ठीक। ये चीज़ हो गई। फोटो वगैरह का साइज मैं दिखा दूँ, ऐसे तो ये कैफ़े वालों का काम होता है। दस के बी का साइज होना चाहिए, पासपोर्ट साइज फ़ोटो होना चाहिए कलर का, और आपका जो फोटो होगा ना वो दिसंबर महीने का होना चाहिए। लेकिन कोई बात नहीं यार, जनवरी तक, सितंबर महीने, तीन महीना तक का अगर आपका फ़ोटो है तो काम चला लीजिएगा, ठीक ना। दस के बी का होना चाहिए, दस से पचास के बी के बीच आपका फ़ोटो, ठीक। सिग्नेचर आपका अपलोड किया जाना चाहिए, सारा का सारा मैं बता देता हूँ। कैंडिडेट लेफ्ट हैंड, देखिए यहाँ पे लेफ्ट हैंड थंब इम्प्रेशन, आपका जो जहाँ पे फॉर्म भरेंगे वहाँ पे आपका जो अंगूठा का निशान देना है, ठीक ना, बाएं अंगूठा का, और 10 से 50 के बी का होना चाहिए। तो जब भी आप फॉर्म भरने जाएंगे तो वहाँ पे एक स्टाम्पर लेते जाइएगा, ठीक ना। अब देखिए कैंडिडेट सिग्नेचर इमेज, ठीक ना, आपका जो सिग्नेचर करते हैं वो 10 से 50 के बी का बीच होना चाहिए। आपको अंगूठा भी लिया जाएगा, ठीक ना, ब्लू वाला स्याही से, मैं बता दूँ और एक बार। देखिए candidate present father mother guardian signature image if candidate 18 year, इनका कहना है कि जो भी कैंडिडेट अगर कोई फॉर्म भर रहे हैं और उनका उम्र 18 साल से कम है, ठीक ना, तो वैसे विद्यार्थी अपने माता पिता का भी साइन लगेगा वहाँ पे, ठीक ना, तो उनका भी साइन करवा लें। अब देखिए यहाँ पे तीसरा चीज़ क्या बता रहा है इन्होंने, मार्क देंगे including subject applying 3 year engineering diploma course. हाँ, जो लोग 3 ईयर डिप्लोमा कोर्स किए हैं, ठीक ना, उनका इंग्लिश भी होना चाहिए। English is not a subject in diploma 10th और 12th, तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक। इंजीनियरिंग में भी आपको इंग्लिश इंपॉर्टेंट है, 10 और 12th में भी आपका इंग्लिश होना चाहिए, लेकिन इंजीनियरिंग वालों के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक ना। टेन ट्वेल्व आप टेन से अगर इंग्लिश में नहीं था और ट्वेल्थ में अगर आपका इंग्लिश है लेकिन ट्वेल्थ में किए हैं तो आप, आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आप इंजीनियरिंग किए हैं टेंथ के बाद डायरेक्ट और आपका टेंथ में इंग्लिश नहीं था, तब आपको दिक्कत हो सकती है, ठीक। अब आइए जानते हैं, आपका एक ईमेल आईडी होना चाहिए, ईमेल आईडी का आपको सारा कुछ याद होना चाहिए और उसका पासवर्ड भी, ठीक ना। अब आइए देखते हैं दूसरा चीज़। तो कोविड नाइन्टीन जो अभी चल रहा है कोरोना, उनके लिए कुछ यहाँ पे सूचना दी गई है। अब यहाँ पे हम इम्पोर्टेंट चीज़ बात करेंगे, ठीक ना, ज़्यादा टाइम नहीं, बड़ी लंबी वीडियो हो गई है। देखिए 16 जनवरी से लेकर के 29 दिसंबर 2004 तक का यहाँ पे आप कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे age limit 21 साल तक दिखाया गया है, ठीक ना। इन केस कैंडिडेट यहाँ पे बताया है कि इनके कोई भी कैंडिडेट अगर कोई candidate clears all the right, मतलब आप एयरफोर्स में सभी चीज़ों को क्लियर कर चुके थे, ठीक ना, stage of the selection process पूरा कर लिए थे, then the upper age limit, अगर आप एयरफोर्स में कभी भी पूरा का पूरा प्रोसेस कर लें लेकिन लास्ट में आपका चयन नहीं हुआ, ठीक है ना, किसी कारण, लेकिन आप अभी अप्लाई करना चाहते हैं तो वैसे स्थिति में अगर आपका उम्र 21 साल तक है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक ना। लेकिन यह प्रोसेस के होने के बाद, अगर प्रोसेस होता है और अब भी आपका चुनाव नहीं होता तभी केवल वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। अब देखिए ग्रुप एक्स के लिए 50% होना चाहिए। देखिए पास्ट इंटरमीडिएट, हाँ पास्ट इंटरमीडिएट मैथ फिजिक्स, ठीक ना, English from an a educational board CBSE, चाहे आप किसी भी राज्य के बोर्ड से यानी सरकारी स्कूल से किए हैं या प्राइवेट स्कूल से, उनसे उनका कोई मतलब नहीं है, ठीक। अब देखिए 50% मार्क्स होना चाहिए, ये भी मैंने बता दिया।
और देखिए ग्रुप वाई के लिए क्या है यहाँ पे कि आप सरकारी स्कूल से हो या प्राइवेट स्कूल से, इनका इनका कोई मतलब नहीं है। आर्ट्स से हो, कॉमर्स हो, साइंस से कोई मतलब नहीं है। ग्रुप वाई के लिए आप किसी भी फैकल्टी से हो, आर्ट्स कॉमर्स साइंस सभी अप्लाई कर सकते हैं। फिफ्टी परसेंट आपका मार्क्स होना चाहिए ऑल ओवर, और आपका इंग्लिश में मार्क्स होना चाहिए फिफ्टी, ठीक ना। दो चीज़ यहाँ पे कंपलसरी है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इन्होंने वोकेशनल कोर्स के बारे में बताया है कि देखिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स कौन है यार, चलिए कोई बात नहीं, कोई लगता था आया है, ठीक ना। देखिए fifty percent marks in English vocational course in intermediate matric if in English is not subject vocational course. अरे बाप दोस्त सॉरी, मुझे थोड़ा चीटी काट दिया था, ठीक ना। देखिए हाँ इन्होंने बताया कि अगर आप आईटीआई किए हैं, ठीक ना, और ट्वेल्थ टेन में अगर आपका इंग्लिश नहीं है, सिंपल बात कर रहा हूँ, इंग्लिश नहीं है मजबूत तो एयरफोर्स में मत जाइएगा, यहीं पे मैं बता दे रहा हूँ, ठीक ना। देखिए ग्रुप वाई को क्या काम मिलेगा, ग्रुप वाई मेडिकल असिस्टेंट के लिए अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं, ठीक ना, group Y medical assistant trade only, केवल मेडिकल असिस्टेंट ट्रेड के लिए ग्रुप वाई में, ठीक ना। पास्ट ट्वेल्थ पास, आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए इंटरमीडिएट में, ठीक ना। Equivalent exam with physics, chemistry और बायोलॉजी, फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी है तभी आप ग्रुप वाई मेडिकल जो असिस्टेंट होता है, मेडिकल असिस्टेंट यानी कि आपको इनका होता है एयरफोर्स का हॉस्पिटल, वहाँ पे अगर आपको स्टाफ का काम करना है तो आपका ट्वेल्थ में बायोलॉजी होना चाहिए, ठीक है ना, और इंग्लिश भी होना चाहिए, और इंग्लिश में फिफ्टी परसेंट मार्क्स भी होना चाहिए, ठीक ना, और ऑल ओवर आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए सब मिला के, और आपका इंग्लिश में भी पचास परसेंट मार्क्स होना चाहिए, साथ में बायोलॉजी भी होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ हो गई। जहाँ आपको नहीं समझ में आता आप हमें तुरंत कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई दूंगा। जैसे ही मुझे नोटिफिकेशन आती है मैं सभी जितने भी मेरे कमेंट आते हैं मैं सभी का रिप्लाई देता हूँ, ठीक ना। ये चीज़ हो गई। अब देखिए अगर आप बोलेंगे कि भाई मेरा forty nine point nine nine percent है तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ? नहीं, आप नहीं अप्लाई कर सकते हैं। आपका कम से कम पचास परसेंट होना ही चाहिए। पचास से एक भी एक थोड़ा सा भी कम है ना फिर भी नहीं चलेगा, ठीक ना। पचास से जीरो पॉइंट भी कम है फिर भी नहीं चलेगा, एकदम फिफ्टी का फिफ्टी होना चाहिए। उनचास पॉइंट नाइन नाइन है तो नहीं चलेगा, ठीक। इन्होंने ये कन्फर्मली बता दिया है पूरा। अब देखिए क्या यहाँ पे ये बताया है, मैंडेटरी मेडिकल स्टैंडर्ड्स, मेडिकल में आपका दोनों वो तो बाद की बात है मेडिकल वगैरह, ठीक ना। यहाँ पे मैं बता दूँ, देखिए हाइट की इन्होंने बात की है तो आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए इन्होंने स्पष्ट रूप से बताया है, एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए, यानी कि पाँच फीट, एक सौ बावन पॉइंट फाइव होता है यानी कि पाँच फीट, ठीक ना। अब देखिए यहाँ पे यहाँ पे बताया है इन्होंने कुछ एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हावेवर म्यूजिशियन four I F S trade mentary. अगर आपकी लंबाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है तो बाद में आपको वहाँ पे कुछ काम मिलेगा अच्छा, ठीक ना। इसे तो मैं अपने नॉलेज से बता रहा हूँ क्योंकि मेरा एक दोस्त एयरफोर्स में गया है फिलहाल, ठीक ना। अब देखिए मैं इंपॉर्टेंट चीज़ों को बताता हूँ, आपकी क्या होनी चाहिए, रनिंग वगैरह सारा कुछ मैं बताऊँगा, ठीक। देखिए वेट के बारे में इन्होंने सिंपली बता दिया है आपको, जितना पचपन किलो, ठीक ना, और पचपन के जी वेट, पाँच दस किलो, पाँच किलो कम होगा या फिर पाँच किलो ज़्यादा तो भी आपको ले लिया जाएगा, ठीक। देखिए आपको दांत अच्छे से साफ करते रहिएगा, दो बार ब्रश कीजिए, ठीक। एयरफोर्स में दांत को अच्छे से चेक किया जाता है, ये चीज़ हो गई। अब चलिए मैं बताता हूँ आगे आपकी दौड़ वगैरह, ये कहाँ गई दौड़। अब देखिए, हाँ तो सबसे पहले आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक ना। और मैं दौड़ वगैरह का बात बता दूँ। देखिए ट्रेनिंग, ट्रेनिंग की बात आई यहाँ पे, तो ट्रेनिंग आपका जब भी होगा तब आपको कितने सैलरी मिलेंगे, चौदह हज़ार छः सौ रुपये की सैलरी मिलेगी, ठीक, जितने दिन तक आपकी ट्रेनिंग चलेगी ग्रुप एक्स के लिए, ठीक। अभी मैं बात कर रहा हूँ ग्रुप एक्स, चौदह हज़ार छः सौ रुपये ट्रेनिंग के समय मिलेंगे। लेकिन अगर आप ज्वाइनिंग कर लेते हैं, जब आपकी नौकरी लग जाती है, तब आपको यहाँ पे मिलते हैं तैंतीस हज़ार एक सौ रुपये, ठीक, तैंतीस हज़ार एक सौ रुपये मिलते हैं। उसके अलावा आपको मिलेंगे ग्रेड पे, यानी कि भत्ता स्पेशल जो आपका फैसिलिटीज़ है वगैरह, उसके लिए आपको बावन सौ रुपये या फिर बासठ सौ रुपये दिया जाता है। अभी यहाँ पे डिटेल में हम पढ़ेंगे। और ग्रुप वाई के लिए यहाँ पे कितना मिलता है, छब्बीस हज़ार नौ सौ, यानी कि ग्रुप वाई को मिलता है सत्ताईस हज़ार, ग्रुप एक्स को मिलता है एक तैंतीस हज़ार। तो मैं बताया था ना कि ए, एस, इनका सैलरी भी काफ़ी अच्छा होता है ग्रुप एक्स का, ठीक ना। और देखिए यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको सारा जितना भी वहाँ पे मांसाहार है या शाकाहार, मतलब अगर आप मीट मांस खाते हैं तो वो उनकी भी सुविधा वहाँ पे दी जाती है, बुक वगैरह सारा कुछ पढ़ने दिया जाता है। देखिए अगर आपका कुछ इन केस हो जाता है वहाँ पे तो आपका पचास लाख का बीमा करवाया जाता है आपकी, अगर आप बाद में शादी कर लेते हैं तो आपकी वाइफ को या फिर आपकी माता को, ठीक ना, आपके घर में बड़े जो हैं उसको पचास लाख रुपए का बीमा दे दिया जाएगा, ठीक, अगर आपको इन केस बाय चांस अगर कुछ हो जाता है, ठीक। ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे हम दौड़ वगैरह की बात कर लेते हैं और एग्ज़ाम वगैरह के, ठीक ना। तो देखिए वीडियो लंबी बनेगी मैं बता रहा हूँ, लेकिन आपको सारा का सारा नॉलेज मिलेगा। ये देखिए ग्रुप एक्स ट्रेड के लिए सिक्सटी मिनट टाइम दिया जाएगा। कितना टाइम, एग्जाम की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक ना। ग्रुप एक्स आपको साठ मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक, साठ मिनट टाइम। और यहाँ पे क्या क्या होगा वो भी जान लीजिए। इंग्लिश होगा, फिजिक्स होगा और मैथ होगा, ठीक। साठ मिनट के टाइम में आपको क्या क्या बनाना होगा, इंग्लिश, मैथ और फिजिक्स आपके क्वेश्चन पेपर में। क्वेश्चन दो भाषाओं में होगा, हिंदी और इंग्लिश, ठीक। आप जिसमें भी कंफर्टेबल हैं वो आप आराम से बनाइएगा। ग्रुप वाई के लिए पैंतालीस मिनट का टाइम होगा और क्या क्या होगा सुनिए। इंग्लिश होगा, ठीक ना, ट्वेंटी मार्क्स का इंग्लिश होता है, और रीजनिंग होता है और जनरल अवेयरनेस होता है। तीनों मिला के पचास मार्क्स का होता है इनका एग्जाम, ठीक, ग्रुप वाई का। और ग्रुप एक्स का यहाँ पे कंफर्म नहीं बताया, लेकिन ग्रुप वाई का पचास मार्क्स का होता है, ठीक ना, क्योंकि मेरे पास एक बुक है तो मैं शायद बुक को भी आपको दिखा दूँ, ठीक ना, कौन से बुक से तैयारी करना चाहिए। देखिए ग्रुप एक्स और वाई जो दोनों ट्रेड डालते हैं, साइंस का अगर कोई कैंडिडेट ग्रुप एक्स भी डालता है और वाई भी, तो उनको पचासी मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक। Total duration the online test will be eighty five, पचासी मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक। दोनों अगर कोई बच्चा डालता है साइंस से है तो आप दोनों ही डालिए, ठीक ना। और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग बता दूँ कि अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हैं, चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका एक सही उत्तर काट लिया जाएगा, यानी कि zero point two five marks की नेगेटिव मार्किंग है। अगर आप किसी भी क्वेश्चन को नहीं मारते हैं तो आपको कोई भी मार्क नहीं मिलेगा। अगर आप एक सही क्वेश्चन मिलाते हैं तो आपको एक मार्क्स मिलेगा, ठीक। ये चीज़ हो गई, और नेगेटिव मार्किंग वगैरह भी सारा बता दिया। अब यहाँ पे सिलेबस भी मैंने बता ही दिया लगभग में, ठीक ना। अब दौड़ वगैरह की बात है ना, तो हाँ, अगर किसी दोस्त ने एनसीसी किया है, चाहे सर्टिफिकेट कुछ भी हो, ए हो, बी हो या सी हो, आपको वहाँ पे डालना चाहिए, क्योंकि इससे आपका सिलेक्शन का जो चांसेस होता है ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक, फाइनल मेरिट में। हाँ, अब देखिए यहाँ पे आ गई हमारी फिजिकल की बात। तो देखिए सारा नोटिफिकेशन मैंने पढ़ के सुना रहा हूँ, ठीक ना। देखिए आपकी दौड़ होगी सोलह सौ मीटर की, वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर, जिसे एक मील भी कहा जाता है, एक मील यानी कि सोलह सौ मीटर, ठीक, यानी कि वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर। कितनी में कम समय में कंप्लीट करना है दोनों के लिए, ग्रुप एक्स और वाई दोनों के लिए, ठीक ना। साठ, छः मिनट तीस सेकेंड, साढ़े छः मिनट में आपको कंप्लीट कर लेना है ग्रुप एक्स और वाई दोनों के लिए, ठीक। सोलह सौ मीटर की रेस आपको कितने समय में कंप्लीट करना है, साढ़े छः मिनट में। बहुत ईजी है, बहुत ईजी, बहुत ईजी है, टेंशन मत लीजिए, ठीक ना। साढ़े पाँच मिनट में ही आप लोग कंप्लीट कर लीजिएगा, मुझे मालूम है, क्योंकि आप लोग दौड़ के राजा हैं भाई, ठीक ना। पुशअप, यहाँ पे आपको टेन पुशअप लगाने हैं, आप लोग तो इसे गर्दा उड़ा दीजिएगा एकदम। टेन सिटअप भी लगाने हैं, इससे भी एकदम गर्दा उड़ा दीजिएगा। ट्वेंटी सिटअप, फिजिकल में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मुझे मालूम है जहाँ तक, ठीक है ना, क्योंकि आप लोग शेर हैं भाई, शेर से टक्कर कौन लेगा, ठीक ना। आप लोग कम नहीं सोचिएगा अपने आप को, आप लोग भी काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है ना। देखिए अगर आप जितना नंबर का जूता पहनते हैं ना, उस जूते का नाप ले लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पे पूछा जाता है कि आपके जूते का नाप क्या है, आपकी कमर का नाप क्या है, या जब आप फॉर्म भरने जाएंगे तो, ठीक ना। और वहाँ पे एडेप्टेबिलिटी टेस्ट वन होगा, एडेप्टेबिलिटी टेस्ट टू होगा। यहाँ पे क्या होगा कि आपको इंग्लिश से ना टॉकिंग करना होगा एक साथ बैठ के, ठीक ना। तो अगर आप फॉर्म भरते हैं तो इंग्लिश टॉकिंग शुरू कर दें, अपने दोस्तों के साथ बातचीत करना इंग्लिश से, ठीक ना। और बाकी छोड़ दीजिए, अल्लाह इस पर भगवान भरोसे। अगर आपकी इंग्लिश कमज़ोर है तो मैं पहले ही बता दिया हूँ एयरफोर्स में क्या करना है। इंग्लिश को मजबूत कीजिए, नहीं तो एयरफोर्स का सपना छोड़ दीजिए, ठीक। तो डरते हैं बहुत हैं आप लोग इंग्लिश से। आइए चलते हैं नोटिफिकेशन की ओर, ऐसे काफ़ी लेट हो गया है, ठीक ना। तो आपको मैं एक दोस्त की भांति सारा कुछ समझा रहा हूँ, ठीक। जनवरी जून, देखिए आपको यहाँ पे बताया गया है, not candidate who qualify selection terms. देखिए अगर आपका सिलेक्शन वगैरह होने लगता है तो आपको जनवरी से जून के बीच में आपका नाम बता दिया जाएगा, ठीक ना।
और इकतीस अक्टूबर को यहाँ पे बताया कि कॉल लेटर भेज दिया जाएगा। Call for invent only group trade as per the I F, ठीक ना। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो इकतीस अक्टूबर को इन जारी कर देंगे इन्होंने नोटिस, ठीक। अगर आप सिलेक्शन हो जाते हैं फाइनल सिलेक्शन में तो अच्छी बात है, भारत में सर्विस करा जाएगा। देखिए आपको मेडिकल में क्या क्या चेक किया जाता है वो भी बता देता हूँ। सारा का सारा मेडिकल में चेक किया क्या, देखिए मैं पूरा का पूरा वीडियो बता रहा हूँ, ठीक ना, बोर मत होइएगा। ब्लड हीमोग्लोबिन यानी कि आपके शरीर में कितना ग्राम खून होता है, वैसे तो पुरुषों के शरीर में चौदह ग्राम खून होता है, चौदह पॉइंट फाइव, ठीक ना। ब्लड हीमोग्लोबिन चेक किया जाएगा यानी कि शरीर में कितना ग्राम खून है। दूसरा क्या किया जाएगा यहाँ पे देखिए, बायोकेमिकल शुगर चेक किया जाएगा आपका खाली पेट, ठीक। सीरम चेक किया जाएगा, मूत्र चेक किया जाएगा यानी कि यूरिन, ठीक ना, यूरिक एसिड चेक किया जाएगा आपका। उसके बाद एक्सरे किया जाएगा पूरा का पूरा शरीर का, एपी व्यू और एलटी व्यू दो होता है तो एपी में ही किया जाएगा, ठीक ना। ईसीजी चेक किया जाएगा और जितने भी इनके इंपॉर्टेंट चेक होते हैं सारा का सारा चेक किया जाएगा। और मेडिकल में एक चीज़ होता है कि जितने भी आपके गुप्तांग हैं वहाँ के सारे के सारे बाल हटा दीजिएगा यानी कि छील दीजिएगा, ठीक। और चालीस रुपये का वहाँ पे फ़ी लगेगा आपको, तो इतना तो आप लोग दे ही सकते हैं। ज्वाइनिंग होगा तो चालीस क्या चार हज़ार रुपया, चार चालीस हज़ार रुपया तक दे दीजिएगा, <laughs> ठीक ना। तो ऐसा नहीं होगा कुछ, पैसे आपसे नहीं लिया जाएंगे indian airforce में, सारा का सारा फ्री होगा। देखिए इन्होंने यहाँ पे कहा है कि आपको किसी भी हालत में सात फरवरी तक फॉर्म को अप्लाई करना है, तो सात फरवरी तक ही आप जो है फ़ी को पेमेंट कर दीजिएगा, ठीक। सारा का सारा मैंने बता दिया। और अब भी अगर आपके मन में कुछ डाउट है, कुछ शंका है, तो प्लीज़ यार एक बार कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके लिए हमेशा रेडी रहता हूँ, ठीक ना। Thank you. और उम्मीद करता हूँ कि आपको सारा का सारा वीडियो समझ में आया होगा और मैं आपको एक अच्छा समझाने के तौर पे समझाया चुका हूँ, ठीक ना। तो वीडियो पसंद आए तो दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, जितने भी ट्वेल्थ या फिर कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करते हैं, क्योंकि उनके भाई भाई होंगे या फिर दोस्त होंगे तो उनको शेयर कर दीजिएगा। जलनशील मत बनिए, हम भारत के लोग सदा से ही अपने गुण के लिए विख्यात हैं और अपने गुण का प्रचार कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। धन्यवाद।